Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की भर्तियों की। सबसे पहले बात कर लेते हैं पीईटी की। पीईटी की कल लास्ट डेट है, एक तारीख से इसकी आवेदन शुरू है और 30 अगस्त इसकी लास्ट डेट है। यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैंने यूपी ट्रिपल एस सी की वेबसाइट खोली है और यहाँ पर लिखा है द सर्विस इज अनअवेलेबल. ये देखिए, ये कोई स्क्रीनशॉट नहीं है, मैंने ये डायरेक्ट खोला हुआ वेबसाइट। और ऐसी सूचनाएँ पिछले दो तीन दिनों से लगातार मिल रही थी। बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट कर रहे थे और बहुत सारे विद्यार्थियों ने ईमेल में भी भेजा है कि सर हम तीन दिन से परेशान हैं लेकिन आवेदन नहीं हो पा रहा है। और ऐसा अक्सर होता है, पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था। बहुत सारे विद्यार्थी चूक गए थे, विद्यार्थी कोर्ट भी गए थे, लेकिन विद्यार्थी कोई सुनवाई नहीं हुई थी और आवेदन की जो लास्ट डेट है 2021 में बढ़ाई भी नहीं गई थी। सोशल मीडिया में लगातार विद्यार्थी ये मांग कर रहे हैं यूपी ट्रिपल एस सी से, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से कि यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी के आवेदन नहीं हो रहे हैं, कम से कम भर्तियाँ तो नहीं आ रही हैं, पीईटी में आवेदन करने का मौका तो दे दीजिए। ये देखिए, site is not working do the, और वेबसाइट का ये स्क्रीनशॉट भी लगा रहे हैं जहाँ पर ये लिखा सर्विस अनअवेलेबल। जानकारी निकल करके आ रही है कि लगभग 30 लाख रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं अभी तक और 27 लाख के आसपास जो विद्यार्थियों ने इसके लिए अपना आवेदन फाइनल कर लिया है। 2 से 3 लाख ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका आवेदन पूरा नहीं हुआ है और अगर वेबसाइट इसी तरीके से चलती रही तो जो विद्यार्थी रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं उनकी बात तो छोड़ दीजिए, जो विद्यार्थी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और जिनका फाइनल सबमिशन नहीं हो रहा है वो विद्यार्थी वंचित रह जाएँगे। तो इसके बारे में यूपी ट्रिपल एस सी सुधार करे। आखिरकार यूपी ट्रिपल एस सी में ऐसा बार बार क्यों होता है? वहीं पर अगर पीईटी की परीक्षा की बात करें तो जानकारी निकल करके यही आ रही है कि अक्टूबर के लास्ट में पीईटी की परीक्षा हो सकती है। यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारियां जो चर्चाएं हैं कि हैं कि अक्टूबर में इसकी परीक्षा हो जाए और जल्दी ही इस भर्ती का परिणाम भी जारी किया जा सकता है। क्योंकि पिछली बार परिणाम में देरी भी थी और तीन महीने का एक्सटेंशन लेना पड़ा था। बात करते हैं लेखपाल की, तो लेखपाल के दो अपडेट हैं। एक तो बहुत सारे विद्यार्थियों के कमेंट आए थे कि सर आप भी लेखपाल डीवी पर वीडियो बना दीजिए, तो मैंने तो बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। जब से ये भर्ती शुरू हुई है तभी से मैंने ये कहना शुरू किया था कि ऐसे जो विद्यार्थी जिन्होंने आवेदन किया है केवल ऐसे ही देखने के लिए, जिनको ज्वाइन ना करना हो, वो विद्यार्थी भी डीवी स्किप को छोड़ दें। और इस बीच में बहुत सारे परिणाम भी जारी हुए, चूँकि लेखपाल भर्ती पुरानी हो चुकी है, 2021 की भर्ती है, और इस बीच में बहुत सारे परिणाम जारी हुए, चाहे वो एसएससी के हों, बैंक के हों, दरोगा भर्ती के हों, हाई कोर्ट के हों, टीजीटी पीजीटी शिक्षक भर्ती हों इत्यादि के हों। तो वेटिंग लिस्ट भी बहुत सारी जारी हुई हैं और यूपी ट्रिपल एस सी की भी बहुत सारी भर्तियां कंप्लीट हुई हैं। तो जो भी विद्यार्थी हैं जिनका चयन अच्छे ग्रेड पे में हो गया है, वे सभी विद्यार्थी लेखपाल की डीवी में बिल्कुल न जाएं। आप लोग लेखपाल के चयनित छात्र हैं, ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि हमारा चयन लेखपाल में भी हो गया था, आपका चयन हो ही चुका है। और अगर आप लोग डीवी को स्किप कर देंगे तो मुझे लगता है कि कम से कम दो से ढाई हज़ार विद्यार्थी छोड़ सकते हैं और इस प्रकार से एक तरीके से जो कट ऑफ है वो काफ़ी कम हो सकती है।
तो ये जो कट ऑफ़ है लेखपाल भर्ती की फाइनल जो कट ऑफ़ है, ये बहुत कुछ डिपेंड करती है डीवी इसकी पर भी। चूँकि इसमें बहुत सारे विद्यार्थियों को बुलाया गया है, पद भले ही आठ हज़ार हो, लगभग सत्ताईस हज़ार विद्यार्थियों को बुलाया गया है। कुछ विद्यार्थी तो वैसे भी नहीं पहुँचते, किसी भी भर्ती हो, चाहे आई की हो या पीसीएस की हो, असिस्टेंट प्रोफेसर की हो, पूरे विद्यार्थी कभी भी नहीं जाते हैं। और रही बात लेखपाल भर्ती की तो ज़्यादातर जो भर्तियाँ इस बीच में कंप्लीट हुई और लेखपाल भर्ती से ऊपर की ग्रेड पे की भर्तियाँ हैं। और वहीं पर लेखपाल भर्ती को तो काफ़ी समय भी हो गया है तो इसलिए इसमें चांसेस ज़्यादा हैं और इसलिए ये कट ऑफ़ कम हो सकती है। तो आप लोग जो भी छात्र हैं, कोई भी जिसका चयन कहीं पर हो गया है या जॉब कर रहा है या जिसको लेखपाल की नौकरी नहीं करनी है, वे सभी विद्यार्थी डीवी स्किप कर दें। अब हम बात करते हैं लेखपाल में एक अपडेट और है और वो अपडेट है कोर्ट को लेकर के। उत्तर प्रदेश की भर्तियों की जो प्रमुख समस्याएँ हैं वो है कोर्ट की। हालाँकि इसमें बहुत ज़्यादा गलती विद्यार्थियों की नहीं है। अगर यूपी ट्रिपल एस सी या विभिन्न भर्ती बोर्ड हैं, ये शुरुआत में ही सुधार करें, ऐसी गलतियाँ ना करें, चाहे वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग हो या यूपी ट्रिपल एस सी हो या कोई अन्य भर्ती बोर्ड हो। लापरवाही वही करते हैं, गलत पेपर बनाते हैं, गलत आंसर बनाते हैं जल्दबाजी में, फिर बाद में जो विषय विशेषज्ञ हैं उनको हटाएँगे, ड्रामा होगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी। मामला कोर्ट में जाएगा, विद्यार्थी चक्कर लगाएँगे, भर्तियाँ रोकेंगे, विद्यार्थियों से कहेंगे आप लोग कोर्ट क्यों चले गए। तो यहाँ पर लेखपाल भर्ती में बहुत सारे मामले कोर्ट में गए थे, ज़्यादातर मामले समाप्त हो चुके हैं और यहाँ पर कुछ मामले अभी भी हैं। तो यहाँ पर एक प्रश्न था सोलर वाला, ये वाला प्रश्न था, सौर फोटोवोल्टिक सिंचाई पंप योजना के तहत छोटे और सीमांत किसान केंद्र सरकार की सब्सिडी के अलावा 1800 वाट सरफेस सोलर पंप के लिए कितने अनुदान पात्र हैं? तो इस प्रश्न को लेकर के विवाद हो गया था, पंद्रह प्रतिशत, तीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत, और विद्यार्थियों ने इसको चैलेंज किया। इस प्रश्न में विवाद यह है कि आयोग का कहना है कि इसमें पैंतालीस प्रतिशत सही होगा, छात्रों का कहना है कि इसका उत्तर तीस प्रतिशत होगा। आयोग ने जो एफिडेविट लगाया है वो 2018 का जियो 2018 का जियो लगाया है और जो विद्यार्थियों के वकील हैं सीमांत सिंह, उन्होंने जो जियो लगाया वो 2022 का जियो लगाया है, 2022 का जियो, नवीनतम जियो, और ये 30 प्रतिशत ही सही है जो छात्रों ने लगाया, तो नवीनतम जियो माना जाएगा, पुराना तो माना नहीं जाएगा। इसलिए थोड़ा सा इसमें विवाद हो सकता है। और फिलहाल इरिगेशन विभाग को, सिंचाई विभाग को एफिडेविट लगाने के लिए कहा गया है कि आप लोग सही जानकारी दें, चूंकि ये इरिगेशन विभाग का मामला है। नेक्स्ट डेट लगा दी गई है, नेक्स्ट डेट ये देखिए नीचे लिखी हुई है तेरह सितंबर, ये देखिए। और ये जो एफिडेविट मांगा गया है ये मुख्य सचिव सिंचाई विभाग से। देखते हैं कि आखिरकार जो सिंचाई विभाग के जो मुख्य सचिव हैं वो क्या जवाब देते हैं। चलो ठीक है, देखते हैं। और बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं लगानी चाहिए क्या होगा क्या या नहीं होगा। हम लोगों ने बहुत सारे मामले देखे हैं और होता कुछ फैसला कुछ और आ जाता है। तो करते हैं कुछ अन्य भर्तियों की, और सबसे पहले बात होगी वीडियो री एग्जाम परिणाम कब तक जारी होगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा विद्यार्थियों ने इसके लिए आवेदन किया था, बहुप्रतीक्षित भर्ती है, पुरानी भर्ती है। तो, तो अब यूपी ट्रिपल एस सी की जो वीडियो री एग्ज़ाम का परिणाम है वो अक्टूबर में आने की संभावना है। सितंबर के महीने में इसका परिणाम जारी नहीं होगा, अक्टूबर के महीने में इसका परिणाम जारी हो सकता है। और सितंबर के महीने में आप लोगों को बहुत सारी जो नोटिस हैं वो देखने को मिलेंगी। जैसे सब कुछ ठीक ठाक रहा तो लेखपाल की डीवी तो होगी, उसकी तो नोटिस ही जारी हो चुकी है, वन दरोगा भर्ती का परिणाम हो गया। साथ में फॉरेस्ट गार्ड का मेडिकल, अभी जो कुछ विद्यार्थी यूपी ट्रिपल एस सी गए थे तो ऐसी जानकारी दी गई थी कि इनका जो मेडिकल है वो सितंबर के महीने में हो सकता है। सितंबर के महीने में मुख्य सेविका की परीक्षा भी है और जो जूनियर असिस्टेंट की परीक्षा अभी हुई है उसकी आंसर की भी आपको अगले महीने देखने को मिलेगी। और जेई 2018 के जो विद्यार्थी हैं उनको अभी थोड़ा सा फाइनल परिणाम के लिए इंतजार करना होगा, उसमें विद्यार्थियों को थोड़ा सा देरी लगेगी। तो एक बार मैं फिर से याद दिला दूं कि लेखपाल भर्ती के जो भी छात्र हैं चयनित और जिनका चयन और अच्छी पोस्ट में हो गया है तो वो डीवी स्किप को जरूर कर दें। इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर। और हाँ, ASO के विद्यार्थियों को भी एक जानकारी दे दूं कि बहुत सारे विद्यार्थी इसके परिणाम के बारे में पूछ रहे थे। अभी इनका जो मामला है, कुछ समस्या है अर्हता को लेकर के हो या जो भी बात हो, तो अभी इन विद्यार्थियों को थोड़ा सा इंतजार करना होगा। और हालांकि आयोग की कोशिश है कि इसी महीने इनका निस्तारण हो जाए और इनका जो फाइनल परिणाम है वो जारी कर दिया जाए। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो सितंबर के महीने में इन विद्यार्थियों का जो परिणाम है वो जारी हो सकता है, सितंबर बीस सितंबर के आसपास। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।